जैशी किशना दोस्तों बियसरा फैमली में आपका स्वागत है दोस्तों माक्षीश का बहुत अधिक महतमाला जाता है और माक्षीश में पढ़ने वाली उत्पन्ना एकादशी का सबसे ही अधिक महतमाला जाता है क्योंकि इस दिन एकादशी उत्पन हुई थी और इसमें भी तुलसी पूजन तुलसी पर दीप दान करना सबसे अधिक महतुम बताया गया है क्योंकि शीहरी विश्णु को तुलसी जी बहुत ही प्रियमानी गई है और आज की वीडियो में हम तुलसी पर किया जाने वाला एक ऐसा अधुवत उपाय बता रहे इसके करने से आपकी जो मनो कामना है वो शीगर ही पूरी होगी दोस्तों वैसे तो इस उपाय को आप कभी भी कर सकते हैं विशेश रूप से एकादशी के दिन पुरण मासी के दिन तुलसी का बहुत अधिक महतुमाना जाता है तो आप किसी भी शुप दिन में इस उपाय को अधूरी मानी जाती है भगवान कृष्ण को देखे तुलसी के बिना भोग भी नहीं लगता है क्योंकि तुलसी भगवान कृष्ण की सबसे प्रीय मानी गई है और इस दिन तुलसी का पूजन अधूरी करना चाहिए दोस्तों तुलसी का हमारे हिंदू धरम में बहत अधिक महत बताया जाता है जिस घर में तुलसी का पूजन होता है उस घर में कभी भी देखे नकारात्म कुर्जा का वास नहीं होता वास्तुदोश नहीं होता उस घर में सुक सम्रिद्धी का आगमन सदे बना रहता है आदशी के दिन विशेश रूप से तुलसी का पुजन आवश्य करें और इस उपाय को करके जरूर देखें आप अपने घर के मंदिर में ही कर सकते हैं यानि भगवान कृष्ण के सामने ही बैट कर आपको यह उपाय करना है एक सो आठ गांट उस कलावे में लगानी है यानि अपनी जो भी इच्छा है आपको देखे अपनी एक इच्छा के लिए इस उपाय को करना है अपनी कोई भी एक मनो कामना को ध्यान में रख कर आपको 108 गांट लगानी है अगर हर गांट पे आप संतान गुपाल मंत्र का जाप कर सके तो बहुत ही शेष्ट है अगर आप संतान की इच्छा रखते हैं नहीं तो आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमा या राधा कृष्ण राधा कृष्ण या ओम क्लीम कृष्णाय नमा किसी भी मंत्र का आपको एक माला का जाप अवश्य करना है अगर आप संतान की इच्छा रखते हैं तो संतान गोपाल मंत्र का जाप करें और उस धागे में आपको 108 गाट लगा देनी है और भगवान कृष्ण को उस कलावे को अरपित कर देना है और उनसे अपनी प्रातना अवश्य बोलनी है उसके बाद इस धागे को आपको उठा ल लपेड देना है दोस्तों अपनी इच्छा बोलते हुए आपको मत्र धागा लपेड देना है और तुलसी के आपको साथ परिक्रमा ओम लमो भगवते वासुदेवाय कहते हैं और तुलसी माता के सामने भी अपनी इच्छा अवश्य बोले जिस भी मनो कामना से आपने ये उसी को ध्यान में रखकर आपको ये उपाय करना है बैट कर आपको देखे संकल्प करना है जिस भी मनोकामना से आपने ये उपाय किया है अपने सीधे हाथ में थोड़ा सा जलने अपना नाम और गोतर का उच्चारन करे और जिस भी मनोकामना के लिए आपने मतल़ इस उपाय को किया है उसको बोलकर आपको तुलसी के गंले के पास ही उस जल को छोड़ देना है दोस्तों इस तरह से इस उपाय को करना है और जैसे ही आपकी मनोकामना पूरी होती है तो उस कलावे को यानि जो धागा आपने तुलसी में लपेटा है उस धागे को आपको किसी भी बहते पानी में प्रवाहित कर देना है देखना इस उपाय को अगर आदशी के दिन विशेश रूप से तुलसी का पूजण अवश्य करें और इस उपाय को करके जरूर देखें तो आपकी जो मनुकामना है बहुत ही शीग्र पूरी होती है क्योंकि भगवान कृष्णी की सबसे प् आप राप करें आप सभी को